इस दृश्य श्रव्य आलेख में आप सभी का एक बार फिर अभिनंदन है। इस प्रस्तुति में मैं श्रीमती पूनम ठाकुर, Hindi शिक्षिका, Jagran Public School Lucknow से संबद्ध एक नई कविता लेकर आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। इसमें हम कक्षा दस क्षितिज भाग दो के पद्य खंड से पाठ अट नहीं रही है कविता को समझेंगे। इसके कवि श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। कविता समझने से पूर्व हम कवि का परिचय प्राप्त कर लेते हैं। निराला जी का जन्म सन 1899 में बंगाल प्रदेश के महिषादल ज़िले में हुआ था। निराला जी मूल रूप से उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले के निवासी थे। निराला जी की साहित्यिक कुछ रचनाएँ इस प्रकार हैं। गीतिका, नए पत्ते, निराला रचनावली जो कि आठ खंडों में है, अनामिका, कुकुरमुत्ता आदि। निराला जी की साहित्यिक विशेषताएँ, वे संस्कृत, अंग्रेज़ी, बांग्ला भाषा के ज्ञाता थे और उन्होंने यह ज्ञान स्व अध्याय से प्राप्त किया था। निराला जी छायावादी कवि थे। छायावादी अर्थात छायावाद की विशेषताओं को अपनाने वाला कवि। छायावाद की कई विशेषताएँ हैं, परंतु हम इस कविता से जुड़ी केवल एक विशेषता को जानेंगे। वह यह है कि जब कवि मन के भाव और मानवीय संवेदनाओं अर्थात मानवीय सुख दुख को प्रकृति में देखता है या प्रकृति में उसका दर्शन करता है, यानी मानव मन की छाया प्रकृति पर परिलक्षित होने लगती है या कहें दिखाई देने लगती है।
वे एक दार्शनिक कवि थे। उनकी विचारधारा, उनका दर्शन, प्रकृति, जीवन और प्रेम के अनुसार एक अलग दृष्टिकोण रखता था। वे विद्रोही विचारों के कवि थे, अर्थात निराला जी अन्याय, अत्याचार के विरुद्ध क्रांति का आह्वान करने वाले कवि थे। वे प्रेम भरा हृदय रखते थे। शोषितों के प्रति उनके मन में सहानुभूति का भाव था, अर्थात गरीबों और सताए हुए लोगों के प्रति वे बड़े ही दयालु थे, संवेदनशील थे और इसीलिए उन्हें एक उपनाम भी दिया गया था, दीन बंधु, यानी दीनों के भाई समान, गरीबों के सहारा। उनकी मृत्यु 1961 में हुई थी। अब हम पाठ प्रवेश देख लेते हैं। अट नहीं रही है। इस कविता में फागुन मास की शोभा का वर्णन है, जो बसंत ऋतु के प्राकृतिक सौंदर्य व होली के त्योहार की उमंग के कारण दुगना हो गई है। फागुन मास Hindi वर्ष का अंतिम मास होता है। इसी में ऋतुराज बसंत का भी आगमन हो चुका होता है। बसंत अपनी प्राकृतिक सौंदर्य की संपन्नता के कारण ही ऋतुराज कहा जाता है और ऐसी ऋतु फागुन मास में ही रहती है और इसी मास में होली का त्योहार आता है, जो मनुष्य के मन में उत्साह उत्पन्न करता है। तो प्राकृतिक सुंदरता और त्योहार का उत्साह दोनों मिलकर फागुन मास के सौंदर्य को दुगना कर देते हैं। प्रकृति की आभा अपनी चरम सीमा पर होने के कारण प्रकृति के पात्र या तन में, पात्र यानी बर्तन, तन यानी शरीर, पात्र या तन में और लोगों के मन में समा नहीं पा रही है।
इसका अर्थ है कि प्रकृति का सौंदर्य अपनी सर्वोच्च सीमा पर है, यानी प्रकृति का सौंदर्य बहुत अधिक है और इतना अधिक है कि प्रकृति रूपी बर्तन या कहें प्रकृति के शरीर में यह सुंदरता और यह उत्साह समा नहीं पा रहा है। और यही नहीं, प्रकृति में तो समा नहीं पा रहा है, इसके अलावा यह लोगों के मन में या कहें कि कवि के मन में भी भी यह सुंदरता और यह उत्साह अट नहीं पा रहा है, समा नहीं पा रहा है। अब बात करते हैं प्राकृतिक सौंदर्य की। क्या क्या प्राकृतिक सौंदर्य इस मास में चारों ओर दिखाई देता है? पेड़ पौधे कोमल लाल हरी पत्तियों रंग बिरंगे फूलों से लद गए हैं। अर्थात पेड़ों पर नई नई पत्तियाँ जो लाल लाल रंग की होती हैं, वह दिखाई देने लग गई हैं और कुछ हरी पत्तियाँ भी दिखाई देती हैं जो थोड़ा पहले आ गई हैं। और पौधों पर रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं, जिनकी सुगंध वातावरण में चारों ओर फैल रही है। आम के बौर और भंवरों की गुंजन ने बसंत की मादकता को इतना बढ़ा दिया है कि सारी धरा सुंदरता से सरोबार है। अर्थात आम के पेड़ बौरों से लद गए हैं और बौर की महक भी वातावरण में फूलों की महक के साथ मिल गई है। फूलों पर भंवरे गुंजार कर रहे हैं, तितलियाँ उड़ान भर रही हैं, कोयल कूक रही है और इन सबने मिलकर बसंत की मादकता को, मादकता का अर्थ है नशे का भाव, यहाँ पर मतलब है आनंद रूपी नशे का भाव, यानी बसंत की मादकता को इन सबने बहुत अधिक बढ़ा दिया है। और बसंत के इस संपन्न प्राकृतिक सौंदर्य और होली के उत्साह ने फागुन मास की शोभा को दुगना किया है, जिससे सारी धरती सुंदरता से सरोबार हो गई है, लबालब भर गई है, या कहें कि पूर्णतया शोभित है, पूर्णतया सजी हुई है।
अब कविता में आए कुछ कठिन शब्द और उनके अर्थ। आभा यानी सुंदरता, उर यानी हृदय, मंद अर्थात धीमी, गंध यानी महक, अट नहीं रही, सट नहीं रही, पट नहीं रही। इन तीनों का अर्थ है किसी बर्तन में कुछ समा न पाना। पाट पाट के दो अर्थ हैं, वस्तु को ठूस ठूस कर भरना किसी चीज़ के अंदर। दूसरा है स्थान स्थान पर शोभाश्री यानी सुंदरता की लक्ष्मी अर्थात अपार सुंदरता का होना। चलिए अब हम कविता की व्याख्या पर अध्ययन करते हैं। अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। अर्थ है कि बसंत और होली के रंगों उल्लास, रंग प्लस उल्लास से भरा फागुन मास इतनी सुंदरता से भरा हुआ है कि यह असीमित सौंदर्य प्रकृति रूपी स्त्री के देह और कवि या फिर लोगों के मन में समा नहीं रहा है। कवि इन पंक्तियों में कहना चाहते हैं कि फागुन के महीने में बसंत और होली के आगमन के कारण बसंत का रंग भरा वातावरण, रंग भरी प्रकृति का सौंदर्य और होली की उमंग और उत्साह और जोश से भरा यह फागुन महीना दो दो उत्सवों के कारण अपने सौंदर्य से इतना अधिक संपन्न हो गया है, इतना अधिक भर गया है कि वह प्रकृति रूपी स्त्री का जो तन है, उसमें वह सुंदरता और वह प्रसन्नता अट नहीं पा रही है। वह छलक रही है। प्रकृति में सुंदरता और खुशी जो है वह छलक रही है। और यही सुंदरता और यही उत्साह कवि के मन में और मनुष्यों के मन में भी समा नहीं पा रही है, अट नहीं पा रही है, उसमें भरी नहीं जा रही है।
अब आगे की पंक्तियों की व्याख्या। कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। अर्थात फागुन में बहती हुई मंद और सुगंधित वायु जो चारों ओर हर घर में बह रही है तो ऐसा लगता है कि फागुन सांस ले रहा हो। कवि कहते हैं कि फागुन मास में बसंत ऋतु होने के कारण वायु को तीन गुण प्राप्त होते हैं, जो हम कहें तो हवा मंद मंद यानी धीमी धीमी बहती है, फूलों के खिले होने के कारण सुगंधित होती है और अधिक गर्मी और अधिक ठंड ना होने के कारण सम शीतल होती है। तो इस मास में यानी कि फागुन मास में जो हवा चल रही है वो धीमी धीमी है और सुगंधित हवा है और वह वातावरण में चारों ओर हर घर से होकर गुजर रही है, बह रही है। तो ऐसा लगता है कि फागुन सांस ले रहा हो। कवि ने फागुन मास का मानवीकरण करते हुए हवा के प्रवाह को कहा है कि जैसे फागुन कोई व्यक्ति हो, कोई मनुष्य हो और सांस ले रहा हो। पेड़ पौधों पर लाल हरी कोमल पत्तियाँ और रंग बिरंगे फूलों से लदी डालियाँ पवन के हल्के हल्के झोंकों से हिल रहे हैं। वह ऐसी लगती हैं कि नभ में उड़ने को पंख फड़फड़ा रहे हों। अर्थ है कि पेड़ पौधे जो हैं उन पर नई नई कोमल कोमल लाल रंग की पत्तियाँ आ गई हैं। जो नव उत्पन्न पत्तियाँ होती हैं, वे लाल रंग की होती हैं। जो थोड़ा पहले आ गई हैं, वे हरे रंग की हैं, पर हैं कोमल नरम नरम पत्तियाँ। और पौधों पर, पेड़ों पर रंग बिरंगे फूल खिल गए हैं, डालियाँ उनसे लद गई हैं। और जब हवा के हल्के हल्के झोंके उनको छूते हैं तो वे हिलने लग जाते हैं। कवि इसी दृश्य को, अर्थात हवा के झोंकों से पत्तियों और फूलों से लदी डालियों के दृश्य को कल्पना करता है कि जैसे वे आकाश में उड़ने को अपने पंख को फड़फड़ा रहे हों, आकाश में उड़ जाने को उत्सुक हों और इसीलिए वो तेज़ी से अपने पंखों को हिला रहे हों। अब आगे की पंक्तियों की व्याख्या। आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है, पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल। अर्थात होली व बसंतमय फागुन के चरम सौंदर्य से दृष्टि हटाई नहीं जा रही है। चरम माने सबसे ऊँचा, अल्टीमेट, यानी उसके बाद कोई सीमा न बचे। चरम चरम सौंदर्य से तात्पर्य है ऐसा सौंदर्य जो अपने उत्कर्ष पर हो। अर्थात होली और वसंत फागुन के महीने में आने के कारण जो प्रकृति की सुंदरता इतनी आकर्षक हो गई है कि उससे निगाहें, उससे दृष्टि हटाई नहीं जा रही है। सुंदरता के आकर्षण ने मन को और निगाहों को दोनों को बाँध लिया है। हमारी दृष्टि उस पर से हट नहीं रही है। पेड़ों की डालियाँ जो हैं, वे नए नए कोमल कोमल लाल और हरे रंग के पत्तों से लद चुकी हैं। बसंत में पत्ते, फूल, पक्षी सभी जीव जो हैं सौंदर्य को प्राप्त होते हैं और यह सुंदरता अपने चरमोत्कर्ष को प्राप्त होती है, यानी अपनी उच्चतम सीमा को प्राप्त हो जाती है, जो सबको मोहित करती है, अपनी ओर खींच लेती है। अब कविता की अंतिम पंक्तियों की व्याख्या। कहीं पड़ी है उर में मंद मंद पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है, अट नहीं रही है।
अर्थ, फागुन मास में बसंत ऋतु होने से चारों ओर सुगंधित फूल खिले हैं। उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि प्रकृति रूपी स्त्री के हृदय स्थल पर मंद मंद सुगंध से भरे फूलों की माला पड़ी हुई है। अर्थात जो प्रकृति है, कवि ने कल्पना की है जैसे वह स्त्री है, मानो वह स्त्री है। प्रकृति रूपी स्त्री के हृदय स्थल पर धीमे धीमे सुगंध वाले फूलों की एक माला पड़ी हुई है। अर्थात प्रकृति रूपी स्त्री ने ऐसे फूलों की माला पहन रखी है। कवि ने यह बिंब इसलिए दिया है क्योंकि वह देखता है कि फागुन मास में बसंत ऋतु ने चारों ओर सुगंधित रंग बिरंगे फूल खिला दिए हैं, जो उसे पुष्पों की माला के समान लग रही है और उसे प्रकृति रूपी स्त्री ने धारण कर रखा है। फागुन में होली के रंग और बसंत बहार ने प्रकृति की सुंदरता को वैभव से पूर्णतया भर दिया है। मतलब कि फागुन मास में होली भी है, जो रंगों का त्योहार है, और बसंत बहार जो प्रकृति का त्योहार है, दोनों ने मिलकर सुंदरता का जो खजाना है वह प्रकृति पर उड़ेल दिया है, उसे लबालब कर दिया है, पूर्णतया भर दिया है। तो इसलिए पात्र, बर्तन, चाहे आप प्रकृति का बर्तन कहें या मानव मन का बर्तन कहें या फिर कवि मन को कहें, यह सुंदरता अधिक होने के कारण इसमें समा नहीं पा रही है। उल्लास, उत्साह, प्रसन्नता अधिक होने के कारण इसमें समा नहीं पा रही है। अब हम अट नहीं रही है कविता का काव्य सौंदर्य देखेंगे। पहला छंद, तो कविता का छंद मुक्त छंद है, यानी कि इसमें तुकबंदी नहीं है। कविता में लयबद्धता है, जैसे घर घर भर देते हो, तुम पर पर कर देते हो। जैसे कि कहीं पड़ी है उर में मंद मंद पुष्पमाल। तो इन सब शब्दों के कारण एक प्रवाह, एक लयबद्धता कविता में दिखाई देती है। भाषा संस्कृत प्रधान खड़ी बोली है, जैसे कि शोभा, श्री, पुष्पमाल, उर, नभ आदि। रस है शांत रस। प्रकृति का वर्णन होने के कारण यहाँ पर शांत रस है। भाषा का जो गुण है वह है प्रसाद, यानी भाषा ना तो बहुत माधुर्य, मधुरता से भरी है और ना ही कोई ओज भरे शब्दों का प्रयोग है। भाषा मध्यम होने के कारण इसमें प्रसाद गुण दिखाई देता है। शक्ति अभिधा शक्ति है, क्योंकि कवि ने जो कहा है उसे ही अर्थ स्वरूप समझा गया है। अलंकार फागुन मास का मानवीकरण होने से मानवीकरण अलंकार है, क्योंकि फागुन को कवि ने सांस लेते हुए दिखाया है और प्रकृति का भी वर्णन उसने मनुष्य रूप में किया है। अतः यहाँ पर मानवीय अलंकार या कहें मानवीकरण अलंकार है। पर पर, मंद मंद, पाठ पाठ में एक ही शब्दों की बिना अर्थ परिवर्तित हुए पुनरावृत्ति होने के कारण यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी है।
अब काव्य सौंदर्य का शेष भाग, आँख हटाना। आँख हटाना माने दृष्टि फेर लेना या दृष्टि हटा लेना। इस मुहावरे का सुंदर प्रयोग कवि ने किया है। मुहावरा होने के कारण यहाँ लाक्षणिकता के दर्शन भी होते हैं। और कवि ने आँख हटाना, उन्होंने आँख हटती नहीं है, इस मुहावरे का प्रयोग इस प्रकार किया है। टिप्पणी, कवि ने अपने मनोभावों को प्रकृति में दर्शन किया है, यानी कवि ने जो उसके मन के भाव हैं वो प्रसन्न है तो उसकी प्रसन्न मन की छाया प्रकृति में उसे दिखाई दे रही है और उससे मानव मन का जो मेल बिठाया है वह उनके छायावादी कवि होने का परिचय देता है। छायावाद की विशेषता है कि मानव मन यानी मनुष्य के सुख दुख की छाया प्रकृति पर कवि देखता है। यदि वह दुखी है तो उसे प्रकृति भी दुखी दिखाई देती है। यदि वह प्रसन्नचित्त है तो उसे प्रकृति प्रसन्नचित्त दिखाई देती है। तो वही भावनाएँ जो कवि के मन में है, वह प्रकृति में उसके दर्शन कर रहा है। इसलिए हमें यह पता चलता है कि कवि छायावादी कवि है। और प्रकृति दर्शन, मन का न भरना, यह कवि का प्रकृति प्रेम है। यानी कवि प्रकृति के दर्शन करता रहता है, प्रकृति को देखता है, प्रकृति का उसे सूक्ष्म ज्ञान है और उसे देखकर वो अघाता नहीं है, वह संतुष्ट नहीं होता है, उसका मन भरता नहीं है। यह कवि का प्रकृति के प्रति अगाध यानी बहुत सारा प्यार है जो उसे सदा प्रकृति को निहारने की प्रेरणा देता है। पाठ व्याख्या और काव्य सौंदर्य के बाद अब पुनरावृत्ति के प्रश्न। प्रश्न एक, फागुन की शोभा बहुत क्यों बढ़ गई है? प्रश्न दो, अट नहीं रही है कविता का काव्य सौंदर्य लिखिए। प्रश्न तीन, कवि प्रकृति का प्रेमी है, सिद्ध कीजिए। यह तीनों प्रश्न बच्चों के अभ्यास हेतु हैं, जो पाठ व्याख्या और काव्य सौंदर्य के अंतर्गत पूरी तरह से समझा दिए गए हैं। तो यह प्रश्न बच्चे स्वयं करेंगे।
आशा है मैं आप सभी को पाठ समझाने में समर्थ हुई होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।